हेलो एवरीवन, अभी हाल ही में उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के द्वारा एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, उस उसी के संबंध में आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले क्या लिखा हुआ है कि उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023, यानी कि ये जो आपकी वैकेंसी है 2023 की थी, उसका जो री एग्ज़ाम हुआ अभी आपका कुछ दिन पहले हुआ 2024 में हुआ, ठीक है ना। एग्ज़ाम आपका कब कब हुआ, तेईस, चौबीस, पच्चीस व तीस व इकतीस अगस्त को आपका ये जो री एग्ज़ाम है ये आपका आयोजित किया गया। ये परीक्षाएं आयोजित की गई दो दो पालियों में, ठीक है ना, यानी कि टोटल आपकी दस पालियां हुई थी। तो उसी से संबंधित आपका एग्ज़ाम तो अब आपका हो चुका है। तो आप, आप किसका वेट कर रहे थे, सब लोग आंसर की का वेट कर रहे थे। तो आंसर की के संबंधित ही आपका ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, उसी के संबंधित हम लोग बात करने वाले हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो सबसे पहली बात की गई है वो क्या की गई है कि आ, मैंने आपको डेट बता दी कि इस, इस डेट को आपका एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है ना। उसमें क्या लिखा हुआ है कि संपन्न लिखित परीक्षा के सभी दस पालियों के प्रश्न पत्रों तथा उत्तर कुंजी बोर्ड की वेबसाइट, ये वेबसाइट दी दी गई है आपको, सभी लोग आप वेबसाइट से अच्छी तरीके से परिचित भी होंगे, जानते भी होंगे, को निम्नानुसार प्रदर्शित किया जाएगा। यानी कि आपकी जो आंसर की है उसको किस तरीके से प्रदर्शित किया जाएगा यहाँ पर आपका ये बता दिया गया है, ठीक है ना। जैसे आपका एग्जाम हुआ था पाँच डेट में, तेईस, चौबीस, पच्चीस, तीस और इकतीस, ठीक है ना, प्रथम और द्वितीय पाली में, तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी आंसर की भी रिलीज़ की जाएगी। यानी कि जो जिसने पहले एग्जाम दिया उसका पहले आंसर की रिलीज़ किया जाएगा, फिर उसी क्रमानुसार उनकी आंसर की रिलीज़ की जाएगी। यानी कि आपको एक साथ सभी लोगों की आंसर की रिलीज़ नहीं की जाएगी। यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन में दिया भी, भी गया है, तो आप उसको पढ़ करके अच्छी तरीके से उन चीज़ों को समझ सकते हैं। देखिए अगर आपको अब कोई क्वेश्चन में आपत्ति होती है, कोई प्रॉब्लम होती है, आप कोई करेक्शन दर्ज कराना चाहते हैं, ठीक है ना, तो उसकी भी डेट दी गई है, तो यहाँ पर आप उसको दर्ज अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। देखिए जो तेईस तारीख एग्ज़ाम हुआ प्रथम एवं द्वितीय पाली में, तो वो आ, वो लोग कब आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, ग्यारह तारीख से आप आपत्ति दर्ज करा सकते हैं और पंद्रह तारीख तक आप लास्ट डेट है आपत्ति दर्ज करने की, रात को बारह बजे तक, ठीक है। उसी प्रकार से चौबीस तारीख वाले भी जो भी कैंडिडेट हैं वो बारह तारीख से आपत्ति दर्ज करना उनकी शुरू होगी और सोलह तारीख तक वो आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। इसी तरीके से पच्चीस, तीस और इकतीस, देखिए यहाँ पर तेरह, चौदह, पंद्रह और कब तक, कब से कब तक, तेरह तारीख वाले सत्रह तक, चौदह तारीख वाले अट्ठारह तक और पंद्रह तारीख वाले उन्नीस तारीख तक आपका आपका आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, ठीक है ना। आगे पढ़ते हैं नोटिफिकेशन में और क्या दिया गया है। देखिए यहाँ पर दिया गया अभ्यर्थियों को किसी प्रश्न या किसी प्रश्न के उत्तर विकल्प या उत्तर कुंजी के संबंध में कोई विसंगति ज्ञात होती है तो वे अपनी आपत्ति सुसंगत, देखिए यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ ये आपको ध्यान देने वाली है, यहाँ पर लिखा गया सुसंगत अभिलेख या सूचना के साथ ऑनलाइन दर्ज करा सकते हैं। यानी कि जो एक मान्य है, जो वैलिड है, ठीक है, वही आप वहाँ से आप रेफरेंस लेकर के आप अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं, ठीक है ना।
हाँ, अभ्यर्थियों को आपत्ति दर्ज कराने हेतु बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध लिंक पर जाकर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर, जन्मतिथि व प्रश्न पुस्तिका क्रमांक, ठीक है, इसकी सहायता से आपको लॉगिन करना होगा, जिसमें प्रत्येक अभ्यर्थी केवल अपने प्रश्न पत्र या उत्तर कुंजी देख सकेंगे, ठीक है ना। आपने जो पेपर दिया है वो सिर्फ आप अपना ही पेपर देख सकते हैं, अपनी आंसर की देख सकते हैं, अदरवाइज़ और कोई आपको प्रश्न पत्र और आंसर की देखने को नहीं मिलेगी। इससे क्या होगा, आपको आसानी भी रहेगी अपना आंसर की चेक करने में, ठीक है ना, कन्फ्यूज़न वहाँ पर क्रिएट नहीं होगी। आगे क्या कह रहा है कि अभ्यर्थीगण उपरोक्त अंकित सारणी में अपनी परीक्षा तिथि के सम्मुख अंकित निर्धारित तिथियों को ही अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करा सकते हैं। मान लीजिए कि आप अगर वेट कर रहे हैं कि बिल्कुल लास्ट तक इकतीस तारीख तक जिन्होंने एग्ज़ाम दिया है, मान लीजिए, देखिए यहाँ पर पहले मैंने हालांकि क्लियर कर दिया है कि यहाँ पर ध्यान रहना है, जिन्होंने तेईस तारीख को एग्ज़ाम दिया है तो ये नहीं सोचना है कि उनको उन्नीस तारीख तक का टाइम मिलेगा, ठीक है ना। तेईस तारीख के लिए टाइम ओपनिंग डेट भी दे दी गई और क्लोजिंग डेट भी दे दी गई, तो इसी डेट के अंदर ही आप अपनी आपत्ति दर्ज करा सकते हैं। यहाँ पर आप इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर आगे लिखा हुआ है कि जिस प्रश्न के संबंध में एक बार आपत्ति दर्ज की जा चुकी है उस पर पुनः आपत्ति नहीं की जा सकती, इसलिए अच्छी तरीके से भली भांति जाँच करके आपको अपनी आपत्ति, अपना करेक्शन दर्ज कराना है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि अतः अभ्यर्थियों को सुझाव दिया जाता है कि आपत्ति दर्ज कराने से पूर्व उसकी भली भांति परीक्षण करने के उपरांत ही आपत्ति दर्ज करें, अदरवाइज आप एक बार सबमिट कर दिया आपने तो फिर आप दोबारा आपत्ति दर्ज नहीं कर सकते हैं। चौथा पॉइंट क्या कह रहा है कि अभ्यर्थी अपनी आपत्ति केवल बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध लिंक के माध्यम से ऑनलाइन दर्ज ही करा सकते हैं, यानी कि आप अन्य किसी माध्यम से आपत्ति दर्ज नहीं करा पाएंगे। रजिस्ट्री रजिस्ट्री, डॉक, ईमेल, इस तरी, इस तरीके से या इस मीडियम से आप आपत्ति दर्ज नहीं कर सकते हैं। पांचवा पॉइंट है, यद्यपि इस सूचना को वेबसाइट पर अपलोड किए जाने में पर्याप्त सावधानी बरती गई, किसी भी प्रकार की तकनीकी त्रुटि के लिए बोर्ड उत्तरदायी नहीं होगा और ना ही त्रुटि पाए जाने पर त्रुटिपूर्ण अंकन का किसी को किसी प्रकार का लाभ या अधिकार प्राप्त होगा या अनुमन्य होगा। तो पांचवा पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। पांच पैसा जो सभी बातें हैं इन सभी पांचों पॉइंट्स में आपको क्लियर कर दी गई, आपको बात समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूज़न है, कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही तो कमेंट में, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर से कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।